Hello everyone, welcome to the JNT Online classes. और आज की क्लास में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बच्चों को किस तरह से this, that, these and those का कंसेप्ट हमें समझाना है। बहुत ही आसान आसान तरीके बताऊंगी, सिंपल worksheets हैं जो एक मतलब ये समझ लीजिए कि यही एक ऐसी चीज़ है जो बच्चे सबसे जल्दी सीख जाते हैं। इवन दो अगर आप KG के बच्चों को या, अ, LKG, UKG, किसी भी KG तक के बच्चों को अगर आप ये कंसेप्ट बताएंगे ना, उन्हें बहुत जल्दी समझ आता है। और समझाना कैसे है ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। So let's start the video. तो सबसे पहले हमें बच्चे को ये क्लियर करना है कि दिस क्या होता है और दैट क्या होता है। तो ये अब हम कैसे क्लियर करेंगे, तो ये आप कुछ सेंटेंसेस की फॉर्म में सबसे पहले तो क्लियर करिएगा कि वो पहले उसको अपने सेंटेंस में यूज करना सीखे। जैसे कोई भी, कोई भी चीज़ ऐसे रखी हुई है, सपोज ये पेन यहाँ पे रखा है, तो बच्चे को ऐसे ये कंसेप्ट शुरू कराने से एक दो दिन पहले ये चीज़ शुरू कीजिएगा। What is this? This is a pen. और ये दो लोग आपस में कॉन्वर्सेशन जब करेंगे और बच्चा सिर्फ सुन रहा होगा ना, तो उसको जल्दी से पिक होगा। तो आप उससे पूछ सकते हैं। तो जब आप दो लोग कॉन्वर्सेशन करेंगे तो उसके बाद आप उससे पूछिएगा what is this? This is a pen. और कोई चीज हो, suppose what is this? This is a marker. कोई ग्लास रखा है, what is this? This is a glass. तो इस तरह से आप दिस का और दैट का उन्हें यूज करना पहले नॉर्मल कन्वर्सेशन में सिखाइए, उसके बाद ये कंसेप्ट बच्चों को बहुत जल्दी याद हो जाएगा। फिर थोड़ा सा हम उनको ड्रॉ करके बताएंगे कि दिस क्या होता है। दिस अगर आप यहाँ पे खड़े हैं और कोई चीज़ आपके पास में है, so this is a tree, लेकिन कहीं दूर एक बॉल रखी है तो वो है दैट इज अ बॉल। तो दिस और दैट ये थोड़ा सा प्रैक्टिकली आप करके देखिएगा बच्चों के साथ कि ये पेन है, उसको उसके पास में रख दीजिए तो ये दिस इज अ पेन, और इसी पेन को दूर रख के बोलिए दैट इज अ पेन, तो उनको कम से कम कॉन्वर्सेशन में उनके माइंड में ये चीज़ क्लियरिटी आएगी कि दिस कब लगाते हैं और दैट कब लगाते हैं। उसके बाद जैसा कि मैंने बताया आप सेंटेंसेस में भी ये चीज़ उन्हें बता सकते हैं। What is this? This is a tree. What is that? That is a ball. तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है बच्चों को दिस और दैट से फेमिलियर कराने का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे मैं किसी भी सेंटेंस का यूज नहीं कर रही हूँ, सिर्फ पिक्चर ड्रॉ करी हुई है और दिस और दैट बताना है। ये एक ऐसी वर्कशीट है जो सबसे पहले करानी है आपको। डायरेक्ट सेंटेंसेस वाली worksheets नहीं करानी बच्चों को, सबसे पहले इससे स्टार्ट कराना है। कोई चीज़ पास में रखी है, छोटा एरो है पास में रखी है तो दिस, और कोई चीज़ दूर रखी है यानी कि एरो जो है वो बहुत बड़ा है, दैट मीन्स दैट, क्योंकि वो दूर रखी है उसके लिए दैट लगाएंगे। जो चीज़ पास में रखी होती है और एक चीज़ होती है उसको ये चीज़ क्लियर करेगा। अगर हम एक बॉल है तो उसके लिए दिस, और एक बॉल अगर दूर रखी है तो उसके लिए दैट। इसी तरह से एक फ्लावर है पास में है तो दिस, एक फ्लावर है दूर है तो दैट। तो ये एक ऐसी वर्कशीट है जो आपको कम से कम दो से तीन दिन प्रैक्टिस जरूर करानी है, उसके बाद आप सेंटेंसेस स्टार्ट कराइए। उसके बाद हम सेंटेंसेस स्टार्ट कराएंगे। देखिए सेंटेंसेस में सिर्फ अभी दिस का यूज करना है, ये सब चीजें पास में रखी हैं और इस तरह के आपको वर्ड्स लेने हैं जो बच्चे इजीली पढ़ पाए, वो उनकी रीडिंग फेमिलियर हो, ताकि जब वो रीड करेंगे, देखिए छोटे-छोटे से बच्चे मिला मिला के जब पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं तो ये समझिए कि उन्होंने एक सेंटेंस पढ़ना स्टार्ट कर दिया। और इसी तरह के आपको वर्ड्स लेने हैं और इसी तरह की पिक्चर्स ड्रॉ करनी है। So this is a pen. तो यूज ऑफ दिस, अब हमें सब में दिस लगाना है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, जब बच्चे देख लेते हैं ना कि दिस लगाना है तो आंख बंद करके सब में दिस लगाते चले जाएंगे। उनको बोलिए दिस इज अ पेन। हर एक सेंटेंस को पूरा रीड करना है लिखने के बाद। फिर ये कप है जो पास में रखा है, so this is a cup. तो इस तरह से हमें ये करवाना है। उसके बाद है यूज ऑफ दैट। अब दैट में देखिए मैंने एक एरो जो है वो दूर लगाया है, बाकी में मैंने एरो नहीं लगाए हैं। कोई भी चीज़ है हम दूर बना देंगे और इस तरह के वर्ड्स जो वो आसानी से रीड कर पाए। तो that, that is a pen, तो पेन दूर रखा है। तो दैट इज अ हैट, तो उसको पहले बोलने को कहिए कि पहले बोलो उसको कि उसको क्या कहेंगे, what is that, that is a hat, तो दैट लगाएंगे। तो हर स्टेप पे आप उससे क्वेश्चन पुट अप करिए, what is that, that is a star. तो इस तरीके से जब बच्चे करेंगे उनके लिए ये चीज़ बहुत आसान हो जाती है। अब यहाँ पे मैंने मिक्स दे दिया, दिस भी है और दैट भी है, लेकिन देखिए पिक्चर्स जो है वो बिल्कुल सेम है, यानी कि कप जो पास में रखा है वही कप दूर रखा है। तो इस चीज से जब आप स्टार्टिंग में जब आप दीजिएगा तो बहुत डिफिकल्ट हमें बना के नहीं देना है, बहुत इजी पैटर्न देना है। तो what is this, this is a cup. What is that, that is a cup.
जब वही कप पास में रखा है तो हमने दिस लिखा, वही कप जब दूर रखा है तो हम इसमें दैट लिखेंगे। तो ये भी बहुत ही अच्छी वर्कशीट है और इस तरह की worksheets की आप कम से कम चार से पाँच दिन ज़रूर प्रैक्टिस कराइए। अब बात करते हैं दीज और दोज की। अब बच्चों को ये नहीं पता कि प्लूरल्स क्या होते हैं। ऑब्वियसली KG के बच्चे ये नहीं जानेंगे कि प्लूरल्स क्या होते हैं। तो जिस तरह से हमने एक पेन के बारे में बताया व्हाट इज दिस, वहीं आपको कम से कम दो से तीन पेन लेने हैं और उसके साथ आप उससे पूछिए व्हाट आर दीज। तो हमें सही इस्तेमाल करना है वर्ड्स का। What are these, these are pens. तो इन्हीं पेन को जब दूर रख देंगे, what are those, those are pens. जैसा कि मैंने दिस और दैट के कंसेप्ट में बताया, सबसे पहले आपको नॉर्मल कन्वर्सेशन में वो चीज़ लेकर आनी है। तो जब आप नॉर्मल नॉर्मल कन्वर्सेशन में वो चीज़ लेकर आएंगे, बच्चे इन दोनों वर्ड से फेमिलियर हो जाएंगे और उसके बाद आप इजीली उनको करा सकते हैं। तो अब हम इसमें देखते हैं, बिल्कुल जैसे दिस और दैट का कंसेप्ट था, बिल्कुल वैसे ही दीज एंड दोज का कंसेप्ट है। तो जो चीज़ पास में है वो दीज और जो ज़्यादा दूर है वो दोज। अब हम ज़्यादा की बात कर रहे हैं। अच्छा, जब हम ज़्यादा की बात करेंगे ना, तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हमें ऐसा नहीं है कि हमें हमेशा दो या तीन पिक्चर्स ही ड्रॉ करने। किसी में दो बनाइए, किसी में तीन बनाइए, किसी में चार बनाइए, किसी में पांच बनाइए। बच्चों को ऐसा लगता है जहाँ दो होते हैं सिर्फ वहीं पे दीज लिखते हैं, जहाँ तीन लिख देंगे तो वहाँ दीज नहीं लिखेंगे, तो वो नंबर काउंट कर लेते हैं। जहाँ पे टू पेन है तो वहाँ पे तो दीज लिखना है, लेकिन अगर ज़्यादा है तो वहाँ उन्हें समझ ही नहीं आता कि लिखना क्या है। तो ये चीज़ क्लियर करनी है। तो दीज एंड दोज इस तरह की वर्कशीट आप उनको सबसे पहले बना के दीजिए, जिस तरह से हमने दिस एंड दैट में बनाई थी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यूज ऑफ दीज। अब यहाँ पे तीन कप हैं, तीन फैंस हैं, चार पिन्स हैं, पांच बॉल्स हैं। तो मैंने नंबर चेंज करती गई ताकि बच्चों को ये पता रहे कि अगर एक से ज़्यादा कुछ भी है तो वो प्लूरल है, यानी कि वो या तो वो दीज है या फिर वो दोज है। अब पास में है तो दीज है, दूर है तो वो दोज है। तो ये है these, these are cups. Question के फॉर्म में जरूर पूछिए what are these, these are cups, these are fans. अब आगे बढ़ते हैं, दोज, यूज ऑफ दोज. तो दोज में अब जो भी चीजें हैं वो दूर हैं, जितनी भी चीजें वो दूर हैं और बहुत सारी हैं, एक से ज्यादा हैं, तो यहाँ पे हम दोज का यूज करेंगे। What are those? Those are balls. What are those? Those are trees.
Okay, तो अब यहाँ पे these and those दोनों एक साथ। हर एक वर्कशीट को कम से कम दो से तीन दिन आप प्रैक्टिस कराइए, क्योंकि ये जो this that these those है ना, बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट आपको नहीं करने हैं। तो ठीक है, तो these and those अब यहाँ पे बच्चे देख लेंगे, जो चीज़ पास में है उनके लिए दीज है, जो चीज़ दूर है उनके लिए दोज है। So what are these? These are cups. And what are those? Those are kites. तो कभी छत पे भी जाइएगा तो उनसे ऐसे ही पूछिएगा, स्टार्स को देखे, what are those? Those are star. और आपके आसपास में गमले रखे होंगे, फ्लावर्स होंगे, तो उनको ऐसे पूछिएगा what are these? These are flowers. तो उससे भी बच्चे बहुत जल्दी सीख जाएंगे। और ये है हमारी सबसे लास्ट वर्कशीट जिसमें चारों चीज़ें हैं। ये वर्कशीट आपको कम से कम फाइव टू सेवन डेज तक प्रैक्टिस ज़रूर करानी है, क्योंकि ये एक ऐसी वर्कशीट है जो बच्चों के कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करेगी, उनके फोकस को इम्प्रूव करेगी, क्योंकि वो हर एक चीज़ में देखेंगे। एक दो बार वो बहुत गलतियां करेंगे, ऑब्वियस सी बात है, हम चार चीज़ें उन्हें मिक्स दे रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे उनकी जो फोकस है वो भी इम्प्रूव होगा और आंसर भी करेक्ट लिखना स्टार्ट करेंगे। ये वर्कशीट पर्टिकुलरली मुझे बहुत अच्छी लगती है। जब मैं अपने ट्यूशन के बच्चों को भी देती हूँ प्रैक्टिस करने को, तो इसमें वो बहुत दिमाग लगाते हैं, बहुत कंसंट्रेशन से करते हैं। नॉर्मली जो वर्कशीट मुझे वो पाँच दस मिनट में करके दे देते हैं और इसी को करने में वो कम से कम बीस मिनट लेते हैं, क्योंकि हर एक चीज़ वो बहुत ध्यान से देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे वो दिस लिखेंगे, दिस इज अ पेन। अब वहाँ पे दूर है चीज़ तो दिस नहीं आएगा, दैट नहीं आएगा, दीज आएगा, दीज नहीं आएगा, वो दूर है और ज़्यादा है, प्लूरल है, तो वो दोज आएगा। तो इस तरह से वो अपने ब्रेन को बहुत यूज़ करने वाले हैं। ये वर्कशीट पाँच सात दिन दस दिन आप मैक्सिमम प्रैक्टिस कराइए उनके अच्छे से, तो ये चीज़ क्लियर हो गई तो इसका मतलब आपका ये पूरा कंसेप्ट बच्चे को बहुत अच्छे से आ गया। जैसे this is a pen, those are stars. अब देखिए दोज के बाद तुरंत that, that is a tree, these are balls. तो इस तरह से हम उन्हें करा सकते हैं। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और जितना इजी मैं कंसेप्ट आपको ये क्लियर करा सकती थी वो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तो चलिए मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.